Diamagnetic Lanthanoid ions are. Now guys देखिए इस क्वेश्चन को करने के आपके दो मेथड यूज कर सकते हो आप, और दो मेथड नहीं है या दो वे है जिस तरह से आपकी प्रिपरेशन है। मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग बता रहा हूँ आपको। अगर आपको इन आपको इन सब के जो लेंथेनाइड्स हैं इन सब के एटॉमिक नंबर्स पता है या अगर दिए हुए हैं तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ड्रॉ कर लो और उससे आपको पता लग जाएगा कि पार्शियली फील्ड या फुल्ली फील्ड है बेस्ड ऑन that कि डायमैग्नेटिक है पैरामैग्नेटिक है, ठीक है। यानी मतलब एक तो ये मेथड हो गया। तो जो दूसरा मेथड ये है कि सिंपल सिंपल गाइस एनसीईआरटी में एक लाइन स्ट्रेट फॉरवर्ड दी है डी ऑर्बिटल की बुक में, ठीक है, उसमें सिंपल ये बोला हुआ है कि जो लेंथेनाइड आयंस हैं यानी जो एफ जीरो टाइप के, और इसमें दो एग्जाम्पल हैं कि N A three plus and C E four plus, ठीक है, और जो एफ फोर्टीन टाइप के हैं यानी Y B two plus and L U three plus, यानी ये जो चार हैं ये ही सिर्फ डायमैग्नेटिक हैं और इसके अलावा जितने भी हैं ऑल एक्सेप्ट इसके लिए वे सब पैरामैग्नेटिक हैं। समझ में आया? बस अगर आपको ये लाइन याद होए तो ठीक है, बस चार ही तो याद करने हैं आपको, और अदरवाइज अगर आप कहोगे नहीं मुझे याद नहीं करना है तो आप देख लो सीई का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, बाहर का four F one five D one six S two, ठीक मैंने बताई भी है ऑलरेडी इसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, Avesh Chemistry चैनल पर देख लेना। और लेंथ इसकी एल ए की क्या हो जाएगी, four F zero five D one six S two. Okay, तो फिलहाल इसके अकॉर्डिंग तो क्या हो जाएगा, जो आपका ऑप्शन नंबर टू है ये आंसर आपका है, L A three plus and C E four plus, ठीक है। इसमें सी ई दिया है तो एन डी दे दिया है, इसमें आपको एल यू दिया हुआ है तो वाई भी नहीं दिया है ना, तो ये आपका फाइनल आंसर। अब इसमें तीन इलेक्ट्रॉन, आप जैसे सी है, सी में चार इलेक्ट्रॉन कर लो, यानी ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, पेयर्ड हो गए सारे सारे डायमैग्नेटिक। इसमें एल ए, क्योंकि इधर तो नोबल गैस है, और एल ए का देख लो इसमें तीन एल ए थ्री प्लस, तो ये भी जीरो, ये भी जीरो। वैसे देख लो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं तो बस सिंपल से एक स्टेटमेंट देख लो आप, इसके अलावा और क्या एक्सप्लेनेशन होगा इसमें, ठीक है। So option number two is your final answer.